ये देखिए कितनी फ्रेश लीफ है, एकदम नई पत्तियाँ हैं, कोई भी काट छाट नहीं है, कैसी भी जो है इसके अंदर कोई बुराई नज़र नहीं आ रही, एकदम धुली हुई और चमकती हुई पत्तियाँ हैं। ये सारी की सारी नई पत्तियाँ हैं और जो थोड़ी मुड़ी हुई देख रहे हैं आप, जली जली सी, थोड़ी ब्राउनिश कलर आ रहा है, ये पुरानी पत्तियाँ हैं। तो आप भी अगर देखना चाहते हैं आपके पौधे में इतनी सारी पत्तियाँ, तो रहिए मेरे साथ, मैं आपको बताने वाली हूँ छोटी सी टिप जिससे आपका प्लांट पत्तियों से भर जाएगा और shivratri पर आपको एक भी पत्तियों की कमी नहीं रहेगी।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Jayanti sinngh और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Jayanti sinngh vlogs। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि 26 जुलाई आने वाली है, जिस दिन shivratri है। अगर आप चाहते हैं कि shivratri के दिन आपको बेलपत्र के पत्तों की कोई कमी ना रहे और टाइम से आपके पास अवेलेबल भी रहे, तो इसके लिए मैं आपके लिए बताने वाली हूँ छोटी सी टिप। इससे पहले भी मैंने आपसे एक साथ एक वीडियो शेयर किया था, शायद आपने नहीं देखा, तो चलिए फिर मैं आपको बता देती हूँ। 26 जुलाई को shivratri है, उससे पहले आपके पास 15-20 दिन है, तो आप तैयारी कर लीजिए, आपके पास होंगे ढेरों बेलपत्र के पत्ते।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये है belpatra plant. मैं इससे पहले भी आपको कई बार बता चुकी हूँ कि जो बड़े पौधे होते हैं और उनके साथ हार्ड प्रूनिंग करनी चाहिए। तो मैंने इसमें जो है हार्ड प्रूनिंग के बारे में आपके साथ 2-3 वीडियो पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। नहीं कि आपने, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, आप जाके दोबारा से देख सकते हैं, मैं आपके साथ लिंक शेयर कर दूँगी। तो मैं आपको ये बता दूँ, मैंने लास्ट जो प्रूनिंग की थी, हार्ड प्रूनिंग, वो मैंने जो है 18 जून को किया था। अगर मैंने 18 जून को किया था तो आज जो है जो है 6 जुलाई है, तो कम से कम 19-20 दिन हो गए हैं। और 19-20 दिन में हार्ड प्रूनिंग के बाद ये देखिए मेरी जो नई पत्तियां निकली हैं वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर, प्यारी, एकदम हरी हरी फ्रेश हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके पास इसी तरीके से बेलपत्र मिल जाए आपको पूजा के लिए shivratri पर, तो अभी आपके पास भी आराम से 18 से 19 दिन हैं। आप, आप हार्ड प्रूनिंग कीजिए, आपको अच्छी अच्छी पत्तियां आपको मिल जाएंगी। दूसरा फ़ायदा ये है कि इस वक्त चल रहा है सावन का महीना, यानी कि बारिश का टाइम, तो इस वक्त हार्ड प्रूनिंग मस्ट होता है, बहुत ज़रूरी होता है करना। इससे आपको इतनी सारी सुंदर सुंदर पत्तियां, खूबसूरत खूबसूरत पत्तियां मिलती हैं और आप हार्ड प्रूनिंग हर प्लांट के साथ कर सकते हैं। तो हार्ड प्रूनिंग क्या होती है कि आपको डाली जो है तोड़ लेनी है।
कि कैंची लीजिए, कैंची से आप जो डालियाँ हैं उनकी कटाई छटाई कर दीजिए। हाँ, काटते टाइम अक्सर दर्द होता है लोगों को। ये देखिए कितनी प्यारी प्यारी पत्तियाँ हैं, अलग-अलग नई नई ब्रांचेस निकलेंगी। हाँ, काटते टाइम दर्द ज़रूर होता है प्लांट को, मुझे भी होता है, लेकिन मैं ये जानती हूँ कि जब हम कटिंग करते हैं उसके बाद जो नई नई ब्रांचेस आती हैं ना, उसके बाद जो खुशी मिलती है ना, तो उसके आगे वो जो कटिंग वाला दर्द होता है ना, वो गायब हो जाता है। तो ये देखिए कितनी सारी पत्तियाँ हैं, कितनी सारी नई नई ब्रांचेस हैं और इसमें कमी नहीं आने वाली है। अगर आप एक डंडी काटेंगे तो उसके साथ आपको दो से तीन नई डंडियाँ मिलेंगी और उन दो से तीन डंडियों में आपको इतनी सारी पत्तियाँ मिलेंगी। और आपका दूसरा फ़ायदा ये होता है कि आपको जो है पौधा है वो बहुत घना हो जाता है, ढेर सारी उसमें पत्तियाँ आती हैं। ये देखिए कितनी सारी पत्तियाँ। अब इसमें नई पत्तियाँ भी हैं और पुरानी पत्तियाँ भी हैं। नई पत्तियाँ आप जो है बिल्कुल साफ देख सकते हैं, एक भी दाग वगैरह कुछ नहीं, एकदम चमकते हुए पत्ते हैं। और जो पुराने पत्ते हैं वो थोड़े टाइट हो गए हैं और वो थोड़े मुड़े मुड़े से भी हो गए हैं। अब जाहिर सी बात है पुराने और नए पत्तों में फ़र्क तो हो, होगा ही। तो अगर आप चाहते हैं कि अगर आपको वे belpatra मिल जाए shivratri के दिन, तो आज ही कैंची उठाइए और कटिंग कर डालिए और पानी पौधे को रखिए जो है शाइनी एरिया में, यानी धूप में, और दीजिए ढेर सारा पानी। बाकी जो है बारिश का पानी तो उनको मिल ही रहा है। इतनी सारी प्यारी प्यारी पत्तियाँ होंगी कि आप गिन नहीं पाएंगे। हाँ, मैं आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बताने जा रही हूँ, शायद बहुत से लोगों को इस बारे में नहीं पता। जिस दिन पूजा होती है, यानी shivratri के दिन हम बेलपत्र की पूजा करते हैं, शिव शिव जी की पूजा करते हैं, और उसी दिन कुछ लोग बेलपत्र तोड़ लेते हैं। तो जिस दिन हम व्रत रखते हैं उसी दिन हमको बेलपत्र नहीं तोड़ना चाहिए। आप एक दिन पहले बेलपत्र तोड़कर रख लीजिए और उसको पूजा में यूज़ कीजिए। तो जिस दिन बेल जिस दिन आपकी पूजा है उस दिन बेलपत्र प्लीज़ मत तोड़िएगा, उससे एक दिन पहले तोड़िएगा। उसी दिन हमको नहीं तोड़ना चाहिए जिस दिन हमको पूजा करनी होती है। तो हैप्पी shivratri आप लोगों को, और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा और सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। हार्ड प्रूनिंग कर दीजिए, आपको ढेर सारी पत्तियाँ मिलेंगी और यकीन नहीं है तो एक बार करके देखिए, आप लोगों को मज़ा आ जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं हमेशा आपके साथ ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो शेयर करती रहती हूँ। और फिर भी कोई आपको क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगी। And thank you for watching, share the video. Thank.